जनवरी महीने की कड़कती ठंड और वो ठंड भी दिल्ली की। और अगर मैं कहूँ कि इस कड़कती ठंड में भी आपके Moss Rose में खिल सकते हैं ढेरों फूल, तो आप शायद विश्वास नहीं करेंगे, पर आपको तो विश्वास करना ही पड़ेगा क्योंकि मैं आई हूँ सबूत के साथ। देखिए कल का सीन है ट्वेंटी नाइन्थ जैन का, और कई सारे फूल खिले थे मेरे इस बास्केट में। एक दो एक दो तो इसने कभी भी फूल देना बंद नहीं किया, खिलते ही रहते थे। पर अभी कुछ दिनों से ये कई सारे खिल रहे थे तो मुझे लगा कि छोटी सी चीज़ें शेयर करती हूँ, कुछ अचंभा सा लग रहा था ना। और देखिए इसमें फूल क्यों खिल रहे हैं, कोई जादू नहीं है, बस सिंपल सी बात है ना कि इसमें बहुत अच्छी सी हमारी धूप लग रही है। डायरेक्टली यहाँ पर जिस साइड देखिए फूल खिले उस साइड पूरी धूप लग रही है। कम से कम इसमें अगर धूप अच्छी निकल रही है दिन में आजकल तो पाँच से छः घंटे की इसमें धूप लग रही है। देखिए उधर भी वाइट भी फूल खिले हैं कुछ उन टोकरियों में। और एक चीज़ आप गौर करिएगा, जिधर हमारी सनलाइट मिल रही है उसी साइड ये हमारे फूल खिल रहे हैं। बैक साइड में देखिए बास्केट में एक भी फूल नहीं खिले, चूँकि पीछे की साइड हमारी धूप नहीं लगी, पौधे को हमारी गर्माहट नहीं गई और सर्दियों में ये पौधा ऑलमोस्ट हमारा ख़त्म हो जाता है, डेड हो जाता है। तो देखिए पीछे की साइड एक भी नहीं फूल खिले, जितना पोर्शन हमारा आगे है उसी के साइड फूल खिल रहे हैं। और एक और चीज़ देखिए ऊपर ये खुले में तो लटकी हुई है, लेकिन डायरेक्टली इसमें जो हमारा फ्रॉस्ट पड़ना चाहिए वो नहीं पड़ रहा है। ऊपर से चूँकि शेड है तो इसमें जो कोहरा और पाला जो उसका असर होता है वो असर नहीं हुआ बहुत ज़्यादा, और सामने से हमारी धूप पड़ती गई। तो बस इसी वजह से जितनी ये हैंगिंग्स थी मेरी, इन्होंने फूल देना बंद नहीं किया। तो बस वही छोटी सी चीज़ वही शेयर करी। तो किसी ऐसी जगह पे अगर आप भी हैंग करते जहाँ पर आपकी सर्दियों में भी प्रॉपर धूप लग सके, तो आप भी सालों साल अपने इस Moss Rose से फूल पा सकते हैं। तो अगली बार जब आप भी इनका सीज़न ख़त्म हो जाए तो कहीं ऐसी जगह पर अपनी बास्केट्स हैंग कर दें जहाँ पर इन पर जितनी भी धूप लगती है उतनी मैक्सिमम इन पर धूप लग सके। तो इन पौधों से आप हर समय पूरे सालों साल फूल पा सकते हैं अपने खूबसूरत से। अगली बार थोड़ा सा याद रखिएगा आप भी कि इनको धूप में टांगें और ऊपर से थोड़ा सा पाला पड़ने से बचाएंगे। तो इसी तरह से खूबसूरत सी बास्केट आप भी इंजॉय कर सकते हैं अपने गार्डन में। जल्दी मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप भी अपनी गार्डनिंग को एंजॉय करें और खुश रहें। Thank you.